सरकार तो बदलेंगे हम। ये चौबीस घंटे के लिए अगर CM बना दे तो मैं बोलता हूँ कि पूरे उलट पुलट कर दूँगा मैं अकेले।
सपा की भी सरकार को देखा है, बहन जी की सरकार को देखा है और योगी जी की सरकार को देखा है, सारे सरकारों को तराजू पे तौल करके तब ये बता रहा है जनता कि अखिलेश ने कहा कि काम बोलता है तो बहन जी ने का जो शासन है वह काम दिखता है, बोलता नहीं है, दिखता है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं NB NEWS 24x7 नीलम बौद्ध के साथ। लगातार उत्तर प्रदेश के दौरे पर निकले हुए हैं, आम जनता से राय जान रहे हैं कि इस बार उत्तर प्रदेश में आखिर क्या चल रहा है और आम जनता क्या मूड बनाकर बैठी है और इस बार किसको 2022 में मुख्यमंत्री का ताज पहनाएगी। आज हम सगड़ी विधानसभा में, जो कि अनजान शहीद गांव है, उसमें आए हैं और यहाँ पर कुछ लोग बैठे हैं। यहाँ पर जिस तरह से आप देख रहे हैं कि एक टेम्पल है और पंचशील की जो पट्टियां हैं, झंडे हैं, वो भी हवा में लहरा रहे हैं। तो आज इन्हीं से जानना चाहते हैं कि आखिर उत्तर प्रदेश में किस तरह का माहौल है राजनीति में और क्या सोचते हैं। सर, आपका स्वागत है NB NEWS में।
जी।
जिस तरह से ये अनजान शहीद गांव है, तो जानना चाहूँगी कि राजनीति से आप अनजान है या फिर राजनीति की कुछ जानकारियाँ रखते हैं?
जानकारियाँ रखते हैं।
तो क्या चल रहा है आपकी विधानसभा में?
बहुत बहुजन समाज पार्टी बहुत अच्छे मतलब सीट से जीतेगी, आठ सीट जीतेगी लगभग।
जी, समीकरण क्या है?
बहुत अच्छे हैं।
किस तरह का, अगर हम यहाँ पर इस विधानसभा की बात करें तो यहाँ पर जो वोट परसेंट है किस किस जाति का सबसे ज़्यादा है?
सबसे ज़्यादा एससी का है, अब पचासी थाउजेंड।
पचासी हज़ार।
जी।
तो जिस तरह से हम देख रहे हैं अखिलेश जी लगातार दावा कर रहे हैं कि जो मुस्लिम समुदाय है वो वो सपा को वोट कर रहा है, तो इस पर क्या कहेंगे?
ये चारों तरफ कई तरफ से जा रहे हैं, सपा पे नहीं जा रहे हैं, बीएसपी पे जा रहे हैं, उस पे जा रहे हैं, एमआईएम पे जा रहे हैं।
ओवैसी जी का क्या चल रहा है?
ओवैसी का ठीक रहेगा जो मिले जो भी।
कि वो मुस्लिम समाज के नेता है और वो भी लगातार दमखम भर रहे हैं कि जो मुस्लिम समुदाय हमारे साथ में आ रहा है, और आप जिस तरह से कह रहे हैं कि बसपा की तरफ जा रहा है, तो ये चाहे अखिलेश का दावा हो या ओवैसी का दावा हो या फिर बीएसपी का दावा हो, तो समर्थन किसकी तरफ ज़्यादा है?
जी। ज़्यादा है वो अखिलेश की तरफ है।
अखिलेश की तरफ है।
जी।
तो देखिए, मिला जुला यहाँ पर वोट परसेंटेज है। जो मुस्लिम समुदाय है वो पर्टिकुलर किसी एक पार्टी को नहीं जा रहा है। जिस तरह से जो भी समर्थक है वो अपने अपने हिसाब से यहाँ पर वोट करेंगे। भाई जी, नाम क्या है?
हमारा नाम लालचंद बी जायसवाल है।
जी जायसवाल जी, आपके इस बार उत्तर प्रदेश और खासकर आपकी विधानसभा में बेसिक मुद्दे क्या रहेंगे चुनाव के?
हमारे यहाँ <clears throat> तीन सौ पैंतालीस सगड़ी विधानसभा है, जिसमें प्रत्याशी की छवि, शंकर यादव की छवि बहुत अच्छी है, जिसको बहन जी ने आशीर्वाद दिया है। और कॉम्बिनेशन जो बन रहा है एससी का और यादव समाज का, माइनॉरिटी का, उसके बाद जो छोटे छोटे बिरादरियां हैं, जैसे माली है, कहार है, कुम्हार है, सोनार है, इसमें भी राजभर में भी बहुत अच्छी खासी पकड़ है, निषाद पार्टियों की भी है।
जी, लेकिन जिस तरह से योगी जी भी एक कार्ड खेल रहे हैं हिंदू मुसलमान का और राम मंदिर के नाम पर, तो क्या लग रहा है इस विधानसभा के लोग मतलब राम मंदिर के नाम पर वोट करेंगे या फिर विकास के नाम पर?
सर, जनता समझदार है। जब उन्होंने जुमला कह दिया, पंद्रह लाख को जुमला कह दिया, तो हर बात को अब जनता जुमला समझ रही है। इसलिए कि जनता जानती है कि सपा की भी सरकार को देखा है, बहन जी की सरकार को देखा है और योगी जी की सरकार को देखा है, सारे सरकारों को तराजू पे तौल करके तब ये बता रहा है जनता कि अखिलेश ने कहा कि काम बोलता है, तो बहन जी ने का जो शासन है वह काम दिखता है, बोलता नहीं है, दिखता है।
जी, तो बसपा को वोट कर रहे हैं आप?
जी जी जी।
देखिए यहाँ बसपा के समर्थक है और भी लोग हैं। आपका नाम क्या है?
राजू भारती है।
आ, राजू भारती जी, आपकी विधानसभा में किस तरह के आंकड़े, और खासकर जानना चाहूंगी कि किन मुद्दों पर चुनाव हो रहा है यहाँ पर?
यहाँ पे विकास के मुद्दों पे चुनाव होगा, जो विद्यालय बनाएंगे और स्वास्थ्य शिक्षा हो, इस मुद्दे पर मतलब चुनाव होगा, महिलाओं का सुरक्षा हो।
तो इस पे तो योगी जी भी दाव खेल रहे हैं कि हमने पूरे उत्तर प्रदेश का विकास किया, चाहे महिला की सुरक्षा की बात हो या रोजगार की बात हो या शिक्षा की बात हो, तो क्या आप योगी जी को वोट कर रहे हैं?
अभी हाथ हाथरस का जो कांड हुआ है वो सभी लोग सबको निगाह में, सभी लोग उसके बारे में चर्चा आज भी कर रहे हैं।
एक भी ईंट दिखाई नहीं
अभी वो कहानी समाप्त नहीं हुई है। इसे उस बेस पर योगी जी क्या पाएंगे ये जनता बता देगी।
तो किस तरह की सरकार चाहते हैं और किसकी सरकार चाहते हैं?
हम शिक्षा स्वास्थ्य भयमुक्त सरकार चाहते हैं, लोगों का विकास हो, कल्याण हो, रोजगार हो।
मतलब स्पष्ट नहीं कर रहे हैं किसकी सरकार चाहिए?
सरकार अब जनता चला के सब चीज़ समझती है। हम तो भाई चाहते हैं कि सबसे बढ़िया सरकार यहाँ बीएसपी की रही है, बहन जी की। आज सभी लोग बोल रहे हैं, सभी वर्ग के लोग बोल रहे हैं।
जी, तो बीएसपी को वोट कर रहे हैं।
जी।
देखिए यहाँ पर बीएसपी के समर्थक और बाबूजी भी हैं, उनसे भी जानना चाहूंगी। बाबूजी नाम क्या है?
हमारा तो बगेदू नाम है।
आ, बाबूजी आप बुजुर्ग भी हैं और सीनियर भी और अनुभवी भी हैं, तो जानना चाहूंगी जिस तरह से उत्तर प्रदेश में तीन पार्टियों की सरकार बनी है लगातार अपने अपने तरीके से, तो कौन सी पार्टी का सबसे अच्छा शासनकाल रहा?
हम तो यही बोलते हैं कि बहन जी के शासनकाल में सब गुंडा मवाली सब भाग गए थे और उनके शासनकाल में सबको मान सम्मान सुरक्षा मिला और सबको व्यवस्था कायदे की मिली है। और योगी सरकार खाली झूठ बोलते हैं।
किस तरह से झूठ बोल रहे हैं?
झूठ इस इस तरह से बोलते हैं कि हमने ये काम दिखाया है रोड का, रोड का भी कोई काम नहीं हुआ और किसी का विकास भी नहीं हुआ है। और जो विकास हुआ है वो दलाल द्वारा विकास किए और दलाल खा गए।
लेकिन जिस तरह से योगी जी कह रहे हैं कि लगातार उत्तर प्रदेश के लोगों को हम मतलब राशन पानी दे रहे हैं, तो इसको किस तरह से देखते हैं?
वो तो ये स्वार्थ है, राशन पानी जो दे रहे हैं स्वार्थ है, नमक में बालू मिला के दे रहे हैं।
हाँ तेल में पानी मिला के दे रहे हैं। क्या करोगे इसके लिए? कोई है?
मिलावटी सामान मिल रहा है।
मिलावटी सामान मिल रहा है।
तो क्या सरकार बदलेंगे इसी को?
सरकार तो बदलेंगे हम। ये चौबीस घंटे के लिए अगर CM बना दे तो मैं बोलता हूँ कि पूरे उलट पुलट कर दूँगा मैं अकेले।
मतलब नायक फ़िल्म को दोहराएँगे आप।
हाँ।
तो देखिए जिस तरह से आपने नायक मूवी देखी होगी, जिस तरह से एक दिन के लिए अनिल कपूर को CM बनाया गया, तो बाबूजी भी दावा कर रहे हैं कि अगर एक दिन के लिए मुझे CM बनाया जाता है तो मैं पूरे उत्तर प्रदेश की काया पलट दूंगा। यहाँ पर युवा भी हैं, उनसे भी जानना चाहेंगे। आपका नाम क्या है?
मोहम्मद नूरुद्दीन आजमी।
आ, क्या करते हैं?
पढ़ाई करते हैं बी ए फ़र्स्ट ईयर में सिविल कॉलेज।
बीए बीए फर्स्ट ईयर कर रहे हैं। तो पिछले पाँच साल में उत्तर प्रदेश में योगी जी की सरकार रही है, उससे कितना खुश हैं?
खुश तो नहीं है लेकिन उनका कोई कोई विकास अभी तक ले दिखा नहीं है। ना अभी कोई नौकरी वोकरी निकली है ना अभी कोई शासन तो है उनके काम में। शासन चोर चंडाल पुलिस ये सब तो है टाइट रहता है इनका मामला।
जी।
लेकिन कोई विकास नहीं कर रहे हैं बेचारे गरीब लोग और बहुत बहुत परेशानियाँ झेलते हैं नौकरियाँ मिलती नहीं हैं और इसी में बेचारे बहुत परेशान हो जाते हैं।
आप कह रहे हैं कि नौकरियां नहीं मिलती है, लेकिन योगी जी तो लगातार अपनी सभाओं में कह रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में हमने युवाओं को बहुत बड़े स्तर पर रोजगार दिया है।
नो मैम इसके बारे में नहीं जानकारी है ही नहीं यहाँ पूर्वांचल भी वही अखिलेश यादव करा के गए हैं। अब की बार आएँगे भी तो अखिलेश यादव आएँगे।
अखिलेश यादव जी को वोट दे रहे हो, आधार क्या है उनको वोट देने का?
जी। उनका में सब काम रहता है साफ़ सुथरा काम है।
क्या साफ सुथरा है, बताएं कुछ हमें।
इतना बढ़िया बढ़िया रोड निकलवा दिए हैं और बहुत सा कॉलेज भी बनवाए हैं। और यहाँ भी पीजी कॉलेज खुलने वाली है जल्दी आजमगढ़ में भी।
जी, क्या बहन जी से ज़्यादा उन्होंने कॉलेज और विकास किया है उत्तर प्रदेश में?
ये बहन जी तो है अभी मैम लेकिन उनका काम भी अच्छा लगता है।
मुजफ्फरनगर के दंगे किसकी सरकार में हुए थे?
पता है अखिलेश ही में हुआ था।
तो फिर किस तरह से कह रहे हैं कि उन्होंने बहुत अच्छे काम कराए हैं?
नहीं तो यहाँ के तो विकास बड़ा बढ़िया करा है भाई। मुजफ्फरनगर में कुछ हुआ था इसका मामला बहुत लंबा था।
राजा भैया के बारे में क्या जानते हैं?
राजा भैया तो बहुत बढ़िया आदमी है।
बहुत बढ़िया आदमी है, किस तरह से बढ़िया आदमी है बताएं जरा।
अरे हैं।
तो यहाँ पर कुछ लोग हैं, उनसे भी जानना चाहेंगे। जिस तरह से इन्होंने कहा है कि राजा भैया जी बहुत बढ़िया आदमी है, कोई बताएगा? भाई जी जानना चाहूंगी, इन्होंने भी राजा भैया के बारे में कहा है कि राजा भैया बहुत बड़े आदमी है, तो इस पर क्या कहना है आपका?
राजा भैया तो क्रिमिनल आदमी हैं, उनको तो करीब करीब पूरा उत्तर प्रदेश जानती है। कुंडा तहसील के रहने वाले हैं, जिला प्रतापगढ़ के हैं। हाँ।
जी, तो अभी देखिए भाई जी ने आपके सामने बताया, अब क्या कहेंगे आप?
सॉरी गलती हो गई पता निकल गया।
देखिए, युवा है और युवा मैं कहूँगी कि आज हम देख रहे हैं जिस तरह से राजनीति में बहुत कम रुचि रख रहे हैं, सिर्फ जिस तरह से जय जयकार हो रही है अन्य पार्टियों की तो वो भी जय जयकार कर लेते हैं, झंडा उठा लेते हैं, लेकिन कभी भी उस पार्टी की विचारधारा या उसके द्वारा जो वर्तमान में या पास्ट में काम किए गए हैं उनको भली भांति नहीं जानते मेरे। तो जिस तरह से यहाँ से हमने आम जनता की राय ली और जिस तरह से लोगों का मत है, कुछ लोग बसपा के समर्थक हैं, उन्होंने कहा है बहन जी की सरकार में बहुत अच्छे काम हुए हैं, लेकिन कुछ लोग हमें ऐसे भी मिले हैं, एक दो लोग जिन्होंने कहा है कि सपा की सरकार बहुत अच्छी है, लेकिन सपा के काम जो रहे हैं वो उससे भली भांति परिचित नहीं है। एक तरफ तो वो दावा कर रहे हैं कि बहन जी की सरकार में बहुत अच्छे काम हुए, लेकिन सपा के जो आइडियोलॉजी है जिस तरह से सपा के रहे, अभी हमने जिस तरह से आपको आमने सामने चर्चाएं कराई हैं दो भाइयों से, तो आप भली भांति जान सकते हैं। लेकिन फिर भी हम ये कहेंगे कि उत्तर प्रदेश के लगातार दौरे पर जिस तरह से एक समीकरण निकल कर आ रहे हैं, हर व्यक्ति चाहे वो हिंदू है, मुस्लिम है, सिख है, बौद्ध है, ईसाई है, जैन है, हर व्यक्ति चाहता है कि उत्तर प्रदेश 2022 में बहन कुमारी मायावती की सरकार बने, ताकि जितनी भी समस्याओं को आज हर व्यक्ति झेल रहा है उनसे निजात मिल सके।